Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बच्चों की फेवरेट मैक्रोनी। जी हाँ, झटपट से ये बनकर तैयार होने वाली है मात्र दो मिनट में। दो मिनट में हम मैक्रोनी घर पर आसानी से किस तरह से बना सकते हैं, आइए देख लेते हैं। ये देखिए, सबसे पहले हम पानी को बॉईल करेंगे। पानी बॉयल होने के लिए मैंने रख दिया था और पानी में अच्छा बॉयल आ चुका है। अब मैं डालूँगी इसमें आधा चम्मच के करीब नमक, साथ में ही डाल दूँगी एक चम्मच के करीब ऑयल। नमक से फ्लेवर आ जाएगा मैक्रोनी में और ऑयल से हमारी जो मैक्रोनी है आपस में चिपकेगी बिल्कुल नहीं। तो एक कप के करीब मैंने मैक्रोनी इसमें डाल दी है। अब हम क्या करेंगे, अब इसमें आने देंगे कुछ सेकंड्स के लिए बॉयल, अच्छा बॉयल, कम से कम दस सेकंड के लिए हम इसे उबाल लेंगे और इसे हम फिर साइड पर रख देंगे कवर करके। तो ये देखिए बॉयल आ चुका है। अब मैं इसे साइड पर रख दूंगी कवर करके और अब हम लगाएंगे इसको तड़का, क्योंकि अभी ये अच्छी तरह से पकी नहीं है। जब तक हमारा तड़का तैयार होगा तब तक ये अच्छी तरह से पक पक जाएगी। तो ये देखिए मैंने कढ़ाई रख दी और कढ़ाई में डाल दिए दो बड़े चम्मच ऑयल। अब हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच के करीब जीरा। जीरा हल्का सा भून ले, फिर हम डाल देते हैं इसमें कटे हुए प्याज। तो ये देखिए जीरा भुन चुका है। अब मैं डाल दूंगी इसमें कटे हुए प्याज। तो एक प्याज मैंने काट कर लिया है। मिक्स कर देंगे इसे ऑयल में। फ्लेम मैंने बिल्कुल हाई रखी हुई है इसकी, तो हाई फ्लेम पर ही हमें इसे बनाना है। तो ये देखिए प्याज हल्का सा कलर चेंज हो गया है। तब तक हम देख लेते हैं हमारी मैक्रोनी का क्या हाल है। और मैक्रोनी देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुकी है। तो हमें इसे चार पाँच मिनट के लिए पकाने की ज़रूरत नहीं होती है। सिर्फ अगर अच्छा बॉयल आ जाए तो उसे कवर करके साइड पर रख दो, तो जब तक हमारा तड़का तैयार होता है तब तक ये अच्छी तरह से बॉयल हो जाती है। तो अब मैंने डाल दिया इसमें आधा चम्मच के करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट। भून लेते हैं इसे भी कुछ सेकंड्स के लिए। तो लहसुन प्याज अदरक हमारा अच्छी तरह से भुन चुका। अब मैंने डाल दिया इसमें एक बड़ा टमाटर काट कर, इसे भी हम भून लेंगे और तब तक डाल देते हैं इसमें कुछ मसाले। तो मसालों में मैं ले रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक चम्मच के करीब ले रही हूँ ऑरिगेनो, एक चम्मच ही मैं ले रही हूँ चिली फ्लेक्स। बस, और मसाले हम इसमें बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे। इन्हीं मसालों से हमारी बहुत ही टेस्टी मैक्रोनी बनकर तैयार होगी और बच्चों की तो फेवरेट है। अब बच्चों का फेवरेट है तो इसलिए हमें इसमें ऐड करना पड़ेगा टोमेटो केचप। मसाला हमारा लगभग तैयार हो चुका है।
और अब हम डालेंगे इसमें दो चम्मच के करीब टोमेटो कैचअप। बच्चों को जब भी भूख सताए फटाफट उनसे कह दीजिए, हाथ धोकर बैठ जाओ, बस आपके लिए दो मिनट मिनट में मैक्रोनी आ रही है। तो फटाफट इस तरह से बनाकर उन्हें दीजिए और उनकी भूख मिटाएँ। तो हमारा मसाला बिल्कुल तैयार हो चुका है। मैक्रोनी मैंने स्ट्रेनर से छान ली है और अब हम डाल देते हैं इसमें और करेंगे अच्छी तरह से मसाले में मिक्स। तो फ्रेंड्स, आपने देखा ना कितनी झटपट से हमारी ये मैक्रोनी बन बनकर तैयार हो गई है। सिर्फ दो मिनट लगते हैं। तो अच्छी तरह से इसे मसाले में मिक्स कर लेंगे। अब डाल दूंगी मैं इसके ऊपर काफ़ी सारा हरा धनिया। तो बिल्कुल तैयार है हमारी मैक्रोनी। कर देते हैं इसकी प्लेटिंग। आप भी इस तरह से अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आने वाली है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी मैक्रोनी बनकर तैयार हुई है और दो मिनट में ये मैक्रोनी हमारी बनकर तैयार हुई है। हमें ज़्यादा इसे टाइम लगाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही टेस्टी हमारी मैक्रोनी बनकर तैयार हुई है। तो दोस्तों, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर किया कीजिए। तो इसी तरह मैं आपके लिए वीडियोस लेकर आती रहूँगी। फिर मिलूँगी एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।